पाठ चार, वाक्य। अब वाक्य को हम hindi grammar में जहां वाक्य कहा जाता है वहीं इंग्लिश ग्रामर में इसे sentence कहा जाता है। अभी तक हमने जिस प्रकार छोटे छोटी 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 चीजों को मिलाकर और धीरे धीरे अब हम आगे बढ़ने लगे हैं, जैसे हमने पहले पाठ में वर्ण देखे थे, वर्णों को और मात्राओं को मिला के, वर्ण और स्वरों को मिलाकर हमने शब्द बनाना सीखा था। अब हम आगे शब्दों को जोड़कर वाक्य बनाए जाते हैं, ये देख रहे हैं। तो वाक्य क्या होते हैं? जब हम शब्दों को जोड़ देते हैं, कई शब्दों को मिलाकर हम वाक्य बनाते हैं, तो शब्दों को जोड़कर वाक्य बनाए जाते हैं। हर वाक्य का अर्थ होता है। तो देखिए, जिस प्रकार सही रूप से शब्दों को हम मिलाते हैं और उनका कोई अर्थ निकलता है, वही सही शब्द कहलाते हैं। उसी प्रकार जब सही शब्दों को प्रॉपर जोड़ें तो हम सही वाक्य बना पाते हैं, नहीं तो गलत वाक्य से कोई अर्थ नहीं निकलता। नीचे देखते हैं, नीचे शिल्पा और अभिषेक, ये शिल्पा और अभिषेक शब्द जोड़कर वाक्य बना रहे हैं और बात कर रहे हैं। शिल्पा ने कहा तुम्हारा, ये एक शब्द है, प्लस क्या प्लस नाम प्लस है। अभिषेक ने कहा मेरा प्लस नाम प्लस अभिषेक प्लस है। इसमें क्या हुआ, शिल्पा ने अभिषेक से पूछा तुम्हारा क्या नाम है? अभिषेक ने बताया मेरा नाम अभिषेक है। इसी तरह हम शब्द जोड़कर तरह तरह के वाक्य बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे शिल्पा ने चार शब्द जोड़े, तुम्हारा प्लस क्या प्लस नाम प्लस है। तो ये चारों शब्दों को जोड़कर शिल्पा ने कहा तुम्हारा क्या नाम है। वहीं अभिषेक ने ये चार शब्द जोड़े, मेरा प्लस नाम प्लस अभिषेक प्लस है, और इसने क्या जवाब दिया, मेरा नाम अभिषेक है। तो जब हम इस तरीके से शब्द जोड़ते हैं तो तरह-तरह के वाक्य बना सकते हैं। कुछ और वाक्य पढ़िए, जैसे यहाँ ये बच्चे आपस में बात कर रहे हैं। ये बच्चा कह रहा है यह प्लस मेरी प्लस साइकिल प्लस है, इसका मतलब हुआ यह मेरी साइकिल है। ये बच्चा कह रहा है मुझे रसगुल्ला पसंद है। तो यहाँ पर भी चार शब्द हमने जोड़े, मुझे रसगुल्ले पसंद हैं। बच्ची बोल रही है मुझे बर्फी अच्छी लगती है। बच्ची ने पांच शब्द जोड़ के अपना शब्द वाक्य बनाया। यहाँ कई बच्चे आपस में बात कर रहे हैं। पहला कह रहा है, मैं बैटिंग करूँगा। दूसरा बोल रहा है, मैं करूँगा। तीसरा बोल रहा है, पहले मैं करूँगा। और चौथा बोल रहा है, नहीं, मैं बैटिंग अच्छी करता हूँ। तो ऊपर चित्रों में बच्चे वर्णों को जोड़कर वाक्य बना रहे हैं। वाक्य बनाने के लिए शब्दों को सही जगह रखना ज़रूरी है। देखिए, अगर हम शब्दों को सही तरीके से नहीं रखेंगे तो वो सही वाक्य नहीं बन पाएगा। अगर हम ऐसा ना करें तो वाक्य गलत हो जाता है। जैसे, मैं हूँ खाती आइसक्रीम तो अगर हम इस तरीके से जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? मैं हूँ खाती आइसक्रीम। अब इसको सही देखते हैं। आइए अब इन शब्दों का प्रयोग सही जगह पर करते हैं। तो पहले आएगा मैं, बाद में आएगा आइसक्रीम, फिर आएगा खाती और लास्ट में आएगा हूँ। तो अब क्या बन जाएगा पूरा वाक्य? मैं आइसक्रीम खाती हूँ। तो देखिए, इस चीज़ से आप लगा, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सही शब्दों के सही जगह पे रखने से ही हमें सही तरीके से वाक्य का अंदाज़ा होता है। जैसे मैं आइसक्रीम खाती हूँ। इस वाक्य में शब्दों का प्रयोग सही जगह पर किया गया है, जिससे वाक्य का अर्थ समझ में आ रहा है, इसलिए यह वाक्य सही है। अब इस पाठ में हमने क्या क्या सीखा? शब्दों को जोड़कर हम वाक्य बनाते हैं। वाक, वाक्य बनाने के लिए शब्दों को सही जगह रखना ज़रूरी है। अब एक अभ्यास और देखते हैं हम। चित्र को देखिए, उसके नीचे लिखे शब्दों को सही जगह पर रखकर वाक्य बनाइए। है घोड़ा दौड़ रहा, तो ये गलत तरीके से शब्द रखे हुए हैं। इसको हमें क्या करना है? घोड़ा दौड़ रहा है। उसी तरीके से जाति अभिलाषा है स्कूल, इसको हम कैसे बोलेंगे सही? अभिलाषा स्कूल जाती है। आगे देखते हैं, है रहा ईशान खा खाना, तो यहाँ क्या हो रहा है? ईशान खाना खा रहा है। रहा जोकर है हंस, तो यहाँ क्या हो रहा है? जोकर हंस रहा है। तो इस प्रकार हम सही शब्द शब्दों को सही सीक्वेंस में रख के प्रॉपर वाक्य बना सकते हैं। चित्र देखकर वाक्य बनाइए। यहाँ बच्चा क्या कर रहा है? बच्चा हंस रहा है। मोर क्या कर रहा है? मोर नाच रहा है। कुत्ता क्या कर रहा है? कुत्ता भौंक रहा है। अमित क्या कर रहा है? अमित सो रही, सॉरी, अमिता सो रही है। चिड़िया क्या कर रही है? चिड़िया उड़ रही है। रवि क्या कर रहा है? रवि पढ़ रहा है।
तो और अगला अभ्यास है, कटोरी में रखे शब्द लेकर चार वाक्य बनाइए। तो कटोरी में हमें कई शब्द दिख रहे हैं और हमने आपको बताया था कि शब्दों को अलग-अलग तरीके से जोड़ने से हम उन्हीं शब्दों से कई प्रकार के वाक्य बना सकते हैं। जैसे यहाँ अगर आप देखेंगे, दीपा खाता स्कूल चॉकलेट रहा जाति गौरव उड़ खाना खा तोता है, तो कई हमें शब्द दिख रहे हैं। तो हम इनसे क्या-क्या बना सकते हैं? दीपा स्कूल जाती है, ठीक है, गौरव चॉकलेट खा रहा है, तोता उड़ रहा है, दीपा चॉकलेट खा जाती है। इस तरीके से हम कई शब्द इससे वाक्य बना सकते हैं इन शब्दों से।